हेलो फ्रेंड्स मैं रीटा के क्रिएशन्स पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं आपके लिए यह खूबसूरत सा क्रोशिय पर डिजाइन लेकर आई हूँ यह डिजाइन आप अपने स्टॉल शॉल किसी पर भी बना सकते हैं और यह बनाना बहुत आसान है और बनकर बहुत ही खूबसूरत लगता है यह दिखी इसकी फ्रंट साइड यह इसकी बैक साइड दोनों साइड से यह एक जैसा ही बनता है और यह बनकर बहुत ही जादा सुंदर दिखता है कि इस क्रोशे के डिजाइन के लिए मैंने बेबी भूल लिए और दस नंबर का क्रोश्या लिया हुआ है इस डिजाइन के लिए हमने जितनी मर्जी आप चेंज बनाएं जितने चौड़ा आपको अपना स्टॉल या शॉल चाहिए चेंज बना लें हम पहले ये एक लूप बनाएंगे लूप बनाने के बाद अब हम चेंज बनाएंगे अब चेंज लूज ही बनाएं यह लिखे हमने चेंज बना लेंगे हम दो चेन एक्स्ट्रा बनाएंगे एक और दो ये दो चेन हमने एक्स्ट्रा बना के ये वाले थर्ड वाले चेन में हमने डबल क्रोशिया बनाना है फिर हम एक चेन बनाएंगे और एक चेन छोड़के ये वाले चेन छोड़के नेक्स्ट वाले में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे फिर हम एक चेन बनाएंगे फिर एक चेन छोड़के नेक्स्ट वाले में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे फिर हम एक चेन बनाएंगे फिर एक चेन छोड़के नेक्स्ट वाले में हम डबल क्रोशिया करेंगे ऐसे हमने ये सारी रो कम्प्लीट करनी है ये देखिए ये हमारी फिर्स्ट रो कम्प्लीट हो गई अब हम दो चेन बनाएंगे ऐसे और इसको यहीं से हमने टर्न कर लेना है अब हमने इसके भीच में से नहीं बुनाई करना हमने यहां जो यह वाले इसके सीद में यहां से बुनाई करना है तो अब हमने ये दो चेन बना लिए और एक चेन एक्स्ट्रा और बनाएंगे ये हमारी तीन चेन हो गई यहाँ पर अब हम यहाँ पर डबल क्रोशिय बनाएंगे यह दिखी यहाँ पर इसके उपर ऐसे फिर हम एक चेन बनाएंगे फिर यह नेक्स्ट ही इसके उपर फिर एक चेन बनाएंगे यह रिखिये ऐसे फिर एक चेन बनाएंगे ऐसे हमने यह सुपर आएंगे सारी रो कंप्लीट करनी है और हमने यह सारी रोज ऐसे ही बनानी है यह दिखिये अब हम फिर से तीन चेन बनाएंगे एक दो और तीन और यहीं से हम इसको टर्न कर लेंगे फिर हम यहाँ पर इसके उपर हमने भीच में से नहीं बनाना इसके उपर से ऐसे बुनाई करने फिर एक चेन बनाएंगे फिर इसके उपर से फिर एक चेन बनाएंगे यह देखिए ऐसे करके हमने जितनी हमें लेंथ चाहिए हमने उतना इसको बना लेना है यह देखिए हमने यह कम्प्लीट कर लिया है यह मैंने एक सेम्पल टैयार कर लिया है आपको जितनी भी अपनी स्टॉल की या शॉल की लेंथ चाहिए उतनी आप बना लें उसके बाद आपने क्या करना है अब मैं आपको येवला पाट बनाना बताओंगी ये मैंने मल्टि कलर वूल से बनाया हुआ है आप चाहे तो इसको सिम्पल दूसरी रंग की प्लेन वूल से भी बना सकते हैं हमने यह मल्टी कलर की वूल ले लिए इसको आपने यह देखिए जितना आपका है उसकी लेंद से यह ज्यादा काफी ज्यादा दोनों साइड से आपने इसको जैसे यह हमारा यह है इसको हमने क्योंकि हमने इसको ऐसे करके यह काफी ज्यादा दोनों साइड से छोड़ कर इसको हमने जैसे यहां से इसको पकड़ा है हमने इसको ऐसे यह डबल कर लेना है इस धागे को और डबल करके हमने इसको काट लेना है ऐसे करके हमने ये सारे धागों को अब एक एक ऐसे इसी धागे से सारे धागों को नाप लेना है और उतनी लेंध हमने इसको कटिंग करते जाना है हमने इसके ये वाले होल्स को काउंट कर लेना है एक दो तीन चार पांच छेस साथ आठ नो दस ज्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा हैं तो हमने पंदरा धागे काटने हैं अब हम इस धागे को स्वेटर वाले सुई में डाल लेंगे यह देखिए ऐसे और इसको हमने बराबर कर लेना है दोनों सिरों को अब ध्यान से देखिए हमने यह सुईक लेकर इसको पहले यह देखिए ऐसे अब इसके नीचे से हमने यहां से इसको ऐसे गुनाई करना है फिर हमने इसको ऐसे अब यह हमने यहां पर इसके ऊपर से एक बार हमने ऐसे फिर इसको इसके सुईक को नीचे से ऐसे हमने निकालना है यह देखिए फिर हमने ऐसे यह देखिए ध्यान से यह ऐसे करके हमने यह दोनों सिरों को बराबर करके और यह वाले धागे को हमने यहां से काट देना है अब हम सुप में से धागा निकाल देंगे यह देखिए हमारे यह दोनों साइड को ऐसे यह बराबर धागे हमने छोड़ देने है अब हम दूसरे दूसरा धागा डालेंगे ऐसे देखिए हमने धागा डालके इसको ऐसे यह बराबर कर लिया यह देखिए यहां से फिर से हमने पहले यह देखिए हम यह दागा इसके उपर से ऐसे दिखाई दे रहा है अब हम इस नेक्स्ट वाले में इसके नीचे से ऐसे और इस धागे को हमने ऐसे छोड़ देना है अब एक बार हमने ये नीचे से फिर ये उपर की उपर से फिर नीचे से ये देखे ऐसे अब इस धागे को हमने यहां से काट देना है फिर हम नेक्स्ट धागा डालेंगे सुई में अब ये देखे ये हमारा नीचे से था अब हम फिर उपर से ऐसे ये धागा देखे अब हमारा ये उपर से आया है ये वाला उपर से था धागा ये नीचे से था अब ये फिर उपर से आज है अब आज हमने ये सारा कंपलीट करने हैं अब मैं आपको ये कंपलीट करके बताती हूं इसके बाद हमने क्या इसका प्रोसेस करना है वह मैं आपको बताऊंगी कर दो दो खुड़ी अब यह देखिए यह हमारे ऐसे हमने इसको तैयार कर लिया अब हम इन धागों को सेक्योर कर देंगे बंद कर देंगे कैसे बंद करना मैं आपको यह बताती हूं हमने यह देखिए यह दो धागे यह और यह नेक्स्ट वाले के दो धागे यह हमारे अब हमारे पास यह चार धागे हैं हमने पकड़कर ऐसे यह यह देखिए ऐसे हमने गांट लगा देनी है यह देखिए और यह हमारे फुंदे बन गए फिर हमने नेक्स्ट यह देखिए यह हमारे दो धागे हो गए और दो धागे नेक्स्ट वाले के इन दोनों धागों को ऐसे हमने पकड़ लेना है और इसको ऐसे उंगडी के ऊपर ऐसे घूमाकर यह देखिए ऐसे ऐसे इन दो चारों को हमने ऐसे बांद देना है यह देखिए फिर हमारे ऐसे ही हमने यह सबी धागों को हमने बंद कर देना सेक्योर कर देना है यह देखे ऐसे और यह हमने दोनों साइड से सेम ऐसे ही बनाना है अब यह ध्यान से देखिए लास्ट में हमारे यह एक दो और तीन बच गए यह अब हमारे हमने पहले दो दो को ऐसे करके हमने यह नौट लगाई थी अब हमारे यह तीन बच गए तो हमने यह तीनों को इकठे करके नौट लगा देनी है यह देखिए ऐसे हमने यह दूसरी साइड भी नौट लगाते जाना है इस खूप सुरु डिजाइन को आप अपने स्टॉल शॉल पर बनाएं प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें धन्यावाद अबहाद